सहर के नगर थाना छेतर इस्तित कल्यानी मचली मंडी में 40 वर्सिय एक रोल दुकानदार विकास कुमार की संदिक इस्तिती में मौत हो गई वच्छत से गिर गया था आननफानन में उसे सदर अस्पताल में भरती कराया गया जहां चिकुसकों ने उसे मृत घोसित कर दिया घटना के बाद परिजनों में कहुराम मच गया वही मृतक की 11 वर्सिय बेटी ने अपने सौतेले भाई पर पिता की हत्या करने का आरोप लगाया है इधर घटना के जानकानी मिलते ही नगर पुलिस मामले की च्छान भीन सुरू कर दी है मृतक के परिजनों से पूस्ताच कर रही है मामले में मृतिका की बेटी ने कहा कि उसके पिता रात को नशे में आये थे वे और मा च्छत पर जगर रहे थे इसी भी सौतेले भाई ने उन्हें धक्का देकर च्छत से गिरा दिया बदाया कि इससे पहले पिता को देखकर उसे चाकू ले रखा था लेकिन देर रात करीब साड़े बारा बजे पिता को धक्का देकर नीचे गिरा दिया उनके मुँ वर नाक से खुन निकलने लगा अस्पता ले गया लेकिन उनकी मौत हो गई पापा को भईया रात में बपा थो रसे पे क के आए थो उस चाको लेके निकला घषे और मिले बोला मार देंगे और फिर निकल के सवा आया तो नहीं मारा रासी काटने लगा कपड़ा वाला उसको पापा ममें सकाली गलाुच करे तो तो स्कुरेब धकेल दियानी सब्सक्राइब करने वाले थे एक रोल का सब्सक्राइब करने के लिए उसी उसी को करने के लिए आज से लगने मिश्टर विकास था लगा देने के लिए नीचे गए उसके प्रमु से बलाट गिर रहा था तो हम लोग जल देशा उनको सदर होस्पिटल लेकर गए उसके बाद उनका उल्टा सांस चलने लगा पहले पहले कितना वार मेरा भाई मारा हुआ है एक बार तो पुरा ये वाला फट गया था पापा का पहले कितने के लिए कि बाप भी केश के धकेल दलके धकेल निकले बच्चा के धर के ले गए हुस्पीटल में ले गए बच्चा सुवाद तूर दिया हुस्पीटल में आते ते सुवाद चल ला था इस इखें नहीं जाएं वे लुक्षा शा executive गया द़्या जाने। गुर्याद तंगी तोरके